मانसून ने दि दस्तक मोंसून की पहली बारिश से लोगों ने ली राहत की सांस अज सुब़ह से ही मांसून ने दस्तक दी और ज्माझम बारिश के बाद लोगों से बारिज दा tutte दर्ट Class oohad साथ बारिश की आस देख रहे किसानों ने भी राहत की सांस ली वहीं लोगों का कहना है कि लगातार जिस तरीके से गर्मी का टेंपरिचर बढ़ता जा रहा है लोग काफी परेशान थे लोगों को उम्मीद थी कि अगर बरसात हो जाती है तो गर्मी से कुछ राहत उन्हें मि लग रही है बरसात 24 घंटे तक होती रहे जिससे गर्मी से राहत मिल पाएगी वहीं दुकानदारों का कहना है कि लगातार पिछले पांच दिनों से गर्मी अथा पड़ रही थे जिससे दुकान पर बैठना भी मुश्किल हो चुका था लेकिन आज सुबह हुई बरसात के बाद मौसम भी सुहाबना हुआ और लोगों ने भीशन भारी गर्मी से राहत की सांस ली बरसात होते ही बच्चों की चहरों पर भी खुशी देखने को मिली बच्चे इस बरसात में नहाते हुए दिखाई दिये वहीं किसानों को भी इस बरसात से काफी फायदा मिलेगा क् अपनी धान की रुपाई का काम अब शुरू कर दिया जाएगा किसान भी इस इंतजार में बैठे थे कि बरसात हो और उसके बाद वो अपनी धान की रुपाई शुरू करें इस बरसात से किसानों को काफी फायदा मिलेगा मौनसून की पहली बरसात से लोगों के चेहरे क्या पुरी परेशानी हो रही थी किया नाम जी अपका जित अंदर जिस तरीके से लगातार गर्मी का टेंपरेचर है वह तो लोगों को भी कई न कई परेशानी हो रही थी लेकिन आज मोसम कई न कई एक बड़ शुहाना देख रहा बरसात जो है वहने स्टार्ट होगी कितने रात के सांस मिली यह से जादा रहत है तिन चार दिनों से गर्मी इतनी जादा थी कि दुकानों पर बैठना काम करना आना जाना कहीं नहीं हो पा रहा था इस विज़े से आज मौसम में बदलाव आया है जिससे कि लोगों को बहुत रात मिली घर्मी के जलते जो मरीजों की संक्या वह भी बढ़ रही थी लगातार गर्मी से लोग भी कहने के परेशान थे और लेकिन आज जो मौसम जो है एक बार दुवारा सुआना हुआ बरसास सुबह से होने लिए स्टार्ट होगे लोगों को कहने के रात सांस में लिए गर्मी से बहुत ज लेकिन इस बार बताए जाए जिस तरीके से बार बरसात हो रही है तो कितनी रात की सांस है इससे मौसम भी ठंडा हुआ है हमारे साथ जूड़े रहने के लिए देखते रहे देश रोजाना का यूट्यूब चानल सब्सक्राइब कीजिए साथ ही देश रोजाना की खबरे सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन